Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा fourth quadratic equation exercise 4.3 sum number first का third part. Find the roots, हमने रूट्स फाइंड आउट करने हैं। रूट्स यानी एक्स की वैल्यू। इफ दे एग्जिस्ट, अगर वो एग्जिस्ट करते तभी हम आगे क्वेश्चन को कर सकते हैं। बाय कंप्लीटिंग स्क्वेयर, जो कंप्लीट यानी इसको स्क्वेयर की फॉर्म में कंप्लीट करके फैक्टर निकाल लें तब हम उसके रूट्स को फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले इफ दे एग्जिस्ट, इसके लिए हम डी की वैल्यू निकालेंगे। डिस्क्रिमिनेंट होता है हमारे पास बी स्क्वेयर माइनस में फोर ए सी, यानी बी स्क्वेयर हमारे पास एक्स का कोफिशिएंट बी और स्क्वेयर का कोफिशिएंट ए और कांस्टेंट वैल्यू को सी से डिनोट करते हैं। अब हमारे पास बी स्क्वेयर ही रूट थ्री का होल स्क्वेयर माइनस में फोर ए हमारे पास फोर और सी हमारे पास थ्री। अब फोर का स्क्वेयर सिक्सटीन, रूट थ्री का स्क्वेयर करेंगे हमारे पास रूट से स्क्वेयर रूट कैंसिल तो हमारे पास थ्री आएगा। फोर फोर जा सिक्सटीन और हमारे पास फोर्टी एट, ये हमारे पास फोर्टी एट माइनस में फोर्टी एट, दोनों की वैल्यू जीरो, यानी डिस्क्रिमिनेंट हमारे पास क्या है जीरो। अगर डिस्क्रिमिनेंट आपका जीरो है या जीरो से ऊपर है तो रूट्स बनेंगे आपके रियल। अगर डी बड़ा है जीरो से तो रूट होंगे डिफरेंट, और अगर डी आपकी डिस्क्रिमिनेंट जीरो आ गया तो रूट्स दोनों बोथ आर इक्वल, दोनों के दोनों रूट्स होंगे। वहाँ से यहाँ से हिंट मिल गया कि आपके इक्वल होंगे। यहाँ से अगर आप इक्वल नहीं आते तो इट मीन्स आपके क्वेश्चन में कहीं ना कहीं मिस्टेक है, आप चेकआउट करोगे। अब इसको हमने कैसे फाइंड आउट करने हैं, कंप्लीटिंग स्केयर। हमने पहले से कंप्लीट स्केयर करना है। इसमें हमारे पास देखो जो एक्स वाली है ये स्केयर की फॉर्म में है, यहाँ पे फोर है, ये भी स्केयर बनता है किसका, टू का, तो इसको टू एक्स का होल स्केयर की फॉर्म में राइट कर देंगे। जो बगैर हमारे पास अब ए हमारे पास क्या आ गई टू एक्स, अब इसको ब्रेक करेंगे टू पार्ट्स में, टू ए बी में टू टू जा फोर और रूट थ्री एक्स प्लस में थ्री। अब यहाँ से जो x की वैल्यू है यानी a की वैल्यू है उसको यानी टू ए बी की फॉर्म में राइट करना है। अब यहाँ से हम ये अगर प्लस का इट मीन्स हमारे पास क्या बनेगा, a प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बनेगा। कैसे, ए स्क्वायर प्लस में टू ए बी प्लस में बी स्क्वायर। अब हमने इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है इस क्वेश्चन को, ताकि हम इसको कंप्लीट बाउंड करके वापस इस फॉर्म में रिवर्स फॉर्म में लेके आ सके। अब ए स्क्वायर तो हो गया हमारे पास टू एक्स का होल स्क्वायर, टू ए क्या टू एक्स है तो टू एक्स यहाँ से बन गया, टू मल्टीप्लाई में टू एक्स और सिर्फ क्या बचा हमारे पास रूट थ्री, यानी बी आपके पास क्या है रूट थ्री। यहाँ से थ्री है तो आप इस थ्री की हेल्प ले सकते हो, थ्री चाहिए आपको, यानी थ्री का स्क्वायर रूट भी कर देंगे और हम स्क्वायर भी कर देंगे। इससे क्या है कि हमारे पास ये बी की फॉर्म आ गई।
इसी को कन्वर्ट कर दिया हमने, क्योंकि स्केयर से स्केयर रूट कैंसिल करेंगे तो हमारा थ्री आएगा, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारे पास जो बी आ गया ये वाला, यानी ए स्केयर और ये आपका बी स्केयर और ये हमारे पास टू, ए की जगह हमारे पास टू एक्स और बी, जो ए की जगह हमारे पास टू एक्स और बी की जगह हमारे पास रूट थ्री। अब ये क्या हो गया हमारे पास complete equal to zero, complete A plus में बी का होल स्क्वायर, ए की जगह हमारे पास टू एक्स और बी की जगह हमारे पास रूट थ्री का whole square equal to zero. अब हमारे पास ये किस फॉर्म में होगा, यानी ये हमारे पास किसी का भी स्क्वायर हो, it means वो क्या है, टू टाइम मल्टीप्लाई है, रूट थ्री इसके टू टाइम मल्टीप्लाई करेंगे, टू एक्स प्लस में root three equal to zero, यानी सेम चीज़ दो बार मल्टीप्लाई है, पावर टू है तो। अब हम यहाँ पे x की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, x की वैल्यू को ही हम रूट्स बोलते हैं। फर्स्ट हमारे पास x plus में root three equal to zero, यहाँ से two x is equal to plus का इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, यहाँ से x की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, माइनस का रूट थ्री ऑलरेडी है, टू या मल्टीप्लाई में इधर डिवाइड हो जाएगा। सेम यहाँ से टू एक्स प्लस में root three equal to zero, x की वैल्यू क्या आएगी, सबसे पहले रूट थ्री जाएगा तो यहाँ से माइनस का हो जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई भी इधर जाके डिवाइड में। अब देखो दोनों रूट्स आपके सेम, दोनों रूट्स इक्वल हैं, माइनस रूट थ्री बाई में टू, माइनस रूट थ्री बाई में, बोथ आर इक्वल. जो हमारे डिस्क्रिमिनेंट ने शो किया था कि रूट रियल होंगे, बोथ आर इक्वल. रियल और इमेजिनरी क्या होते हैं, सबसे पहले आपके रियल तो सभी पॉजिटिव नेगेटिव नंबर सभी आपके रियल होते हैं, लेकिन जब रूट के अंदर माइनस आएगा तो उसको बोलते हैं इमेजिनरी, क्योंकि रूट के अंदर माइनस की वैल्यू होती है आइटा, इसको इमेजिनरी नंबर बोलते हैं। जब ये आएगा तो हमारा क्वेश्चन हम आगे सोल्व नहीं करेंगे। अब हमारा फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट में भी है find the roots, roots find out करेंगे। इसमें सबसे पहले डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे, क्या है बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी, बी हमारे पास वन है, वन का हम स्क्वायर करेंगे माइनस में फोर ए हमारे पास टू और बी हमारे पास, सॉरी सी हमारे पास फोर, वन का स्क्वायर वन हो गया, माइनस फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू। अब हमारे पास नेगेटिव थर्टी वन, अगर हमारे पास जो डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू नेगेटिव है यानी d less than zero, zero से कम है, तो रूट्स कैसे होंगे हमारे पास, रूट्स इमेजिनरी होंगे, आपके रूट्स इमेजिनरी होंगे। जब रूट्स इमेजिनरी हो तो हम आगे फाइंड आउट नहीं करेंगे, तो रूट्स हमारे पास क्या करेंगे, they do not exist, root exist नहीं करेंगे। आपका आंसर यही आएगा यहाँ तक आपके root, roots does not exist, तो रूट इसके एग्जिस्ट ही नहीं करेंगे क्योंकि नेगेटिव वैल्यू में रूट्स आपके एग्जिस्ट नहीं करते। तो this, this is question number first. Dear students, if you like our video then like and share the video. Thank you.